दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से। चलिए जानते हैं बिहार की ताजा खबरों को, लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि आपको बिहार की ताजा खबर रोजाना मिलती रहे। सबसे पहली बड़ी खबर, बदल गए जीतन राम मांझी के सुर, कभी ब्राह्मणों को गाली तो राम को बताया था काल्पनिक। बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी के सुर सनातन धर्म पर बदले बदले नजर आ रहे। कभी श्री राम को काल्पनिक बताकर उनके अस्तित्व को नकारने वाले मांझी ब्राह्मणों के लिए अपशब्दों का प्रयोग करते थे। जहानाबाद में जीतन राम मांझी का बदला बदला चेहरा नजर आया और उन्होंने न सिर्फ भगवान की महिमा का बखान किया बल्कि स्वामी जी से आशीर्वाद लिया। जहानाबाद जिले के करपी प्रखंड क्षेत्र के तेरह गांव में जीतन राम मांझी ने कहा कि ईश्वर में विश्वास कभी बेकार नहीं जाता। श्री लक्ष्मी नारायण महायज्ञ का आयोजन किया गया है और बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी पहुंचे थे। स्वामी पुरुषोत्तमाचार्य जी महाराज से आशीर्वाद लेकर प्रवचन स्थल पर जाकर श्रद्धालु के बीच अपनी बातें रखी। जीतन राम मांझी ने इस दौरान कहा कि मैंने स्वप्न में भी नहीं सोचा था कि बिहार के मुख्यमंत्री बनूंगा। काफी गरीबी से ऊपर उठा और सेवा भाव से लोगों की सेवा की। ईश्वर में मेरा पूरा भरोसा है और जिसका परिणाम है कि मैं बिहार का मुख्यमंत्री बना और आज भी राजनीति में पूरी तरह सक्रिय हूँ। बड़ी खबर, खगड़िया में के के पाठक ने प्रिंसिपल से पूछा कि शिक्षक समय से स्कूल आते हैं या नहीं। जवाब सुनकर हंस पड़े के के पाठक। शिक्षा विभाग के अपर सचिव के के पाठक खगड़िया पहुंचे और इस दौरान स्कूलों का निरीक्षण किया गया। के के पाठक ने जब प्रिंसिपल से पूछा कि शिक्षक समय पर स्कूल आते हैं तो जवाब सुनकर के के पाठक हंसने लगे। के के पाठक ने जब प्रिंसिपल से पूछा कि टीचर समय पर आते हैं या नहीं तो प्रिंसिपल ने कहा कि आपके कारण अब बोलने की आवश्यकता ही नहीं पड़ती, पहले ही पहुंच जाते हैं। शिक्षा विभाग के एसीएस के के पाठक खगड़िया पहुंचे थे और जहां पर मध्य विद्यालय ननकू मंडल टोला स्कूल का निरीक्षण किया। बड़ी खबर, बीपीएससी से बहाल शिक्षकों को दीपावली गिफ्ट, टीचर्स को टैब देगी सरकार। के के पाठक ने कहा कि ये काम जल्दी सीखें। बिहार लोक सेवा आयोग से चयनित सभी शिक्षकों को नीतीश सरकार दीपावली गिफ्ट दे चुकी है, जिसके तहत शिक्षकों को टैब दिए जाएंगे और शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक के द्वारा जानकारी दी गई। इस दौरान उन्होंने प्रशिक्षण प्राप्त कर रहे शिक्षकों से कहा कि कंप्यूटर चलाना नहीं जानते हैं तो जल्दी सीख लें। साथ ही कहा कि नए शिक्षकों का चरणवार प्रशिक्षण दिया जाएगा। अभी बाईस हजार शिक्षक प्रशिक्षण ले रहे और बेगूसराय के डायट में प्रशिक्षुओं को कहा कि ग्रामीण क्षेत्र में शिक्षकों की ज्यादा आवश्यकता है, अभी शहर के स्कूलों में पदस्थापन नहीं किया जाएगा। बड़ी खबर, दीपावली जैसे त्योहार में भी नियोजित शिक्षकों को नहीं मिला वेतन, सितंबर महीने से ही हाथ खाली है। दूसरे जिले के रहने वाले शिक्षक मायूस होकर चले गए घर और प्राथमिक शिक्षक संघ के प्रखंड सचिव मनीष कुमार निराला ने कहा कि जीओबी से वेतन पाने वाले नियोजित शिक्षकों को सितंबर महीने से ही वेतन के लाले पड़े हैं, जबकि अन्य सरकारी कर्मचारी को दुर्गा पूजा के पूर्व ही अक्टूबर महीने का वेतन का भुगतान कर दिया गया था। दीपावली एवं छठ पूजा को लेकर भी इन कर्मियों को नवंबर महीने का वेतन भुगतान करने का आदेश सरकार के द्वारा दिया गया है, जबकि नियोजित प्रखंड शिक्षकों को दो महीने से आवंटन के अभाव में वेतन का भुगतान नहीं हो पाया है। इस प्रकार सरकार दुरंगी नीति अपनाकर नियोजित शिक्षकों के साथ उपेक्षापूर्ण रवैया अपना रही है।
बड़ी पर सब्जी की खेती करने वाले Bihar राज्य के किसानों को बड़ी राहत दी गई है। उन्नत बीज पर पचहत्तर फीसदी का अनुदान दे रही राज्य सरकार। Bihar में किसानों ने सब्जी की खेती को बढ़ाने के लिए रबी फसलों के साथ ही सब्जी की बुआई शुरू कर दी है। सरकार भी इनकी मदद कर रही है ताकि उत्पादन क्षमता के साथ किसानों की कमाई बढ़ पाए। इसके साथ ही सरकार सब्जी उत्पादन के क्षेत्र में प्रोत्साहन के लिए अनुदान प्रदान कर रही है और अधिक से अधिक किसानों को सब्जी विकास योजना के तहत बीज उत्पादन के लिए प्रोत्साहित करने की योजना बना रही है। Bihar सरकार ने सब्जी विकास योजना शुरू की है, जिसके तहत विभिन्न सब्जियों की खेती करने के लिए अनुदान प्रक्रिया शुरू किया जाएगा। बड़ीकर किसानों की हो गई बल्ले बल्ले, छठ से पहले सरकार का ऐलान, फ्री मिलेगा बिजली कनेक्शन। देश भर में केंद्र और राज्य सरकार की तरफ से किसानों को कई सुविधाएं मिल रही है। अब Bihar सरकार ने किसानों को फ्री बिजली कनेक्शन देने का फैसला किया है। Bihar सरकार ने छठ पूजा से पहले राज्य के लाखों किसानों को फ्री कनेक्शन देने का ऐलान किया है। साल 2026 तक चार लाख अस्सी हजार नए किसान को फ्री में बिजली कनेक्शन दिया जाएगा और Bihar सरकार ने बताया कि इस पर करीब इक्कीस सौ नब्बे करोड़ रुपए का खर्च किया जाएगा। Bihar सरकार के कृषि विभाग से मिली जानकारी के मुताबिक साल दो हज़ार तेईस चौबीस में करीब 50 लाख कृषि बिजली कनेक्शन दिए जाने हैं। बल्कि अपनी मांग को लेकर शिक्षक संघ बनाया तो गंवानी पड़ेगी नौकरी। एसीएस के के पाठक ने नए टीचर को दे दी है सख्त चेतावनी। Bihar में नियुक्त एक लाख शिक्षकों पर एसीएस के के पाठक ने अभी से सख्ती दिखानी शुरू कर दी है और आदेश दे दिया है कि जो शिक्षक गांव में स्थित स्कूलों में नहीं पढ़ाना चाहते हैं वो अपनी नौकरी तुरंत छोड़ दें। वहीं अब उन्होंने नए शिक्षकों को चेतावनी जारी करते हुए कह दिया कि वह किसी भी तरह का शिक्षक संघ या मंच बनाने की कोशिश न करें। अगर वो ऐसा करते हैं तो उनकी नियुक्ति तत्काल प्रभाव से रद्द कर दी जाएगी। जानकारी के मुताबिक Bihar शिक्षा विभाग की ओर से नवनियुक्त शिक्षकों को लेकर कड़ा रुख अपनाया गया है और विभाग ने इस संबंध में कड़ा निर्देश जारी किया है। इसमें कहा गया है कि वो किसी भी प्रकार का संघ या मंच नहीं बनाए और न ही इस प्रकार के संघों को बनाते हुए अपना पैड छपवाएं। ऐसा करने पर उनकी औपबंधिक नियुक्ति तत्काल प्रभाव से रद्द कर दी जाएगी। बड़ीकर मांझी प्रकरण पर नीतीश कुमार को संतोष कुमार सुमन ने खूब सुनाया। कहा कि मांझी को मुख्यमंत्री बना भी दिया तो क्या गाली देंगे, वह क्या समझते हैं कि उनके तलवे चाटेंगे महादलित। Bihar सरकार के पूर्व मंत्री रहे संतोष सुमन ने Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर हमला बोलते हुए कहा कि मुख्यमंत्री बनने के लिए कभी कभी उछलकर इधर तो कभी उछलकर उधर चले जाते हैं। अगर उन्होंने मांझी को मुख्यमंत्री बना भी दिया था तो क्या वो गाली देंगे। मांझी के बेटे संतोष सुमन ने कहा कि आने वाले 2024 एवं 25 में उनको इसका भारी नुकसान उठाना पड़ेगा और जनता उनको उखाड़ कर फेंक देगी। पूर्व मंत्री संतोष सुमन ने Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर हमला करते हुए कहा कि अगर मुख्यमंत्री नीतीश महादलित के हितैषी हैं तो उन्होंने एक महादलित एक मुसहर को गाली क्यों दिया। अगर वो महादलित के बहुत हितैषी हैं तो उनकी अंतरात्मा कहाँ चली गई थी जब वो गाली दे रहे थे।
अगली खबर, Bihar के पूर्व मुख्यमंत्री और हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा के संरक्षक जीतन राम मांझी ने मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर एक बार फिर से हमला बोला और जहानाबाद में भवन निर्माण विभाग के एसडीओ को अपराधियों ने देर शाम गोली मार दी थी। मांझी ने इस घटना को लेकर मुख्यमंत्री से मांग की है कि वो Bihar के लोगों पर रहम करें और राज्य को महाजंगल राज से मुक्त करवाएं। और देर शाम जहानाबाद में बेखौफ बदमाशों ने लूटपाट के दौरान भवन निर्माण विभाग के सहायक अभियंता कुमुद रंजन को गोली मार दी थी। कुमुद रंजन को तीन गोलियां लगी है और गंभीर हालत में उन्हें अस्पताल में भर्ती करवाया गया। कुमुद रंजन हम के राष्ट्रीय सचिव पंपी शर्मा के बेटे हैं और मांझी ने इस घटना को लेकर मुख्यमंत्री पर हमला बोला है। बड़ी खबर, Bihar में शिक्षकों के ट्रांसफर और प्रतिनियुक्ति पर लग गई है रोक, शिक्षा विभाग ने दे दिया है आदेश। Bihar सरकार ने राजकीय राजकीयकृत परियोजना एवं उत्क्रमित विद्यालय माध्यमिक विद्यालय के शिक्षकों और कर्मचारी के ट्रांसफर और प्रतिनियुक्ति पर अगले आदेश तक रोक लगा दी है। इस संबंध में शिक्षा विभाग के निदेशक कन्हैया प्रसाद श्रीवास्तव की तरफ से सभी जिला शिक्षा अधिकारी, क्षेत्रीय जिला शिक्षा उपनिदेशक को आदेश जारी किया गया है। इस आदेश के मुताबिक जो है क्षेत्रीय शिक्षा उपनिदेशक के कार्यालय और जिला शिक्षा अधिकारी कार्यालय द्वारा बड़ी संख्या में लिपिकों और शिक्षकों का स्थानांतरण और प्रतिनियोजन किया जाता है, जिसके कारण विद्यालय का पठन पाठन और दफ्तर का काम प्रभावित होता है। बड़ी खबर, विजय सिन्हा को कांग्रेस एमएलए ने बताया भंगेड़ी। बक्सर में विधानसभा का सत्र समाप्त होने पर बक्सर लौटे सदर विधायक से जब नीतीश कुमार के बयान को लेकर पूछा गया तो उन्होंने कहा कि Bihar के मुख्यमंत्री को किसी को आहत पहुंचाने की कोई मंशा नहीं थी, लेकिन जब उनको यह एहसास हुआ कि उनकी बात से किसी की भावना आहत हुई है तो इसके लिए उन्होंने भरी सभा में माफी मांग ली। भाजपा नेता प्रतिपक्ष विजय सिन्हा पर हमला बोलते हुए कहा कि भाजपा के नेता प्रतिपक्ष को तो बोलने भी नहीं आता, विधानसभा में वो भांग खाकर आते हैं और विधानसभा में हंगामा करवाकर अपने विधायक से Bihar के जनहित के मुद्दे को विधानसभा में उठने नहीं देते। बड़ी बेतिया कोर्ट से भी मनीष कश्यप को मिली बड़ी राहत, दर्ज सभी मामलों में मिल चुकी है जमानत। वकील ने कहा कि मनीष जल्द आएगा बाहर। Bihar के चर्चित यूट्यूबर मनीष कश्यप को अब तमिलनाडु के बाद बेतिया कोर्ट से भी बड़ी राहत मिली है। मनीष को बेतिया में दर्ज सभी मामलों में जमानत मिल गई है। दरअसल मनीष पर तमिलनाडु में कुल सात मामले दर्ज थे, वहीं बेतिया में कुल आठ और पटना में पांच मामले दर्ज हैं। धनतेरस के दिन तमिलनाडु के मदुरई कोर्ट ने मनीष के ऊपर लगे एनएसए को हटाते हुए सभी मामलों में जमानत दे दी है। इधर बेतिया में भी मनीष कश्यप को सभी मामलों में जमानत मिल गई है। मनीष के समर्थकों ने बताया कि मनीष के विरोध में पटना में पांच मामले दर्ज हैं और चार मामलों में मनीष को पटना कोर्ट से भी जमानत मिल गई है। बड़ी को नीतीश कुमार को राजधानी पटना से गांव तक घेरने की तैयारी। विधानसभा में महिलाओं दलितों के अपमान को मुद्दा बनाएगी चिराग पासवान और उपेंद्र कुशवाहा की पार्टी। Bihar विधानमंडल का शीतकालीन सत्र भले ही खत्म हो गया है, लेकिन विधानसभा और विधान परिषद में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की ओर से दिए गए बयान पर शुरू हुआ बवाल अभी खत्म नहीं हुआ है। जनसंख्या नियंत्रण पर मुख्यमंत्री का भाषण और फिर पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी के ऊपर की गई टिप्पणी को लेकर एनडीए के घटक दल बड़ा राजनीतिक मुद्दा बनाने की कवायद में है। लोजपा रामविलास के प्रदेश प्रवक्ता प्रोफेसर विनीत कुमार ने आरोप लगाया कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने मुखौटा पहनकर रखा था, अब उनका महिला और दलित विरोधी चेहरा सबके सामने आ गया है। शीतकालीन सत्र से पहले तक वो मुखौटा ओढ़कर चल रहे थे और वो मुखौटा बाहर आ गया है।
बड़ी खबर, राज्य में आरजेडी ने श्री बाबू की जयंती मनाई तो बीजेपी कर रही यादव सम्मेलन। 14 नवंबर को बापू सभागार में होगा कार्यक्रम। दावा है कि पंद्रह हजार यादव पार्टी की सदस्यता लेंगे। जातीय गणना की रिपोर्ट जारी होने के बाद फिर से बिहार की सियासत में जाति की राजनीति शुरू है। बीजेपी पहली बार बिहार में यादव सम्मेलन का आयोजन कर रही है। केंद्रीय गृह राज्य मंत्री नित्यानंद राय की अगुवाई में इस सम्मेलन का आयोजन 14 नवंबर को पटना के बापू सभागार में किया जाएगा। बिहार के पूर्व मंत्री और भाजपा नेता रामसूरत राय ने दावा किया है कि इस कार्यक्रम में पंद्रह हजार यादव बीजेपी की सदस्यता ग्रहण करेंगे। इनमें पूर्व एमएलए, एमएलए प्रत्याशी, जिला परिषद सदस्य, मुखिया प्रतिनिधि समेत कई छोटे बड़े कार्यकर्ता शामिल होंगे। रामसूरत राय ने कहा कि उनकी लिस्ट तैयार कर ली गई है। इसके साथ ही कार्यक्रम में एक साथ सभी गोवर्धन पूजा भी करेंगे। यह सम्मेलन नहीं बल्कि मिलन समारोह है। यह भी कहा कि आने वाले दिनों में लाखों की संख्या में यादव पार्टी से जुड़ेंगे और फिर यादव सम्मेलन का आयोजन किया जाएगा। बड़ी खबर, राजद एमएलसी ने की है ऐसी मांग की मुश्किल में पड़ सकती है बिहार सरकार। जातीय गणना के बाद बिहार सरकार ने आरक्षण का दायरा बढ़ाकर पचहत्तर फीसद कर दिया है। इस निर्णय पर कैबिनेट ने मोहर लगा दी है, लेकिन अब महागठबंधन के अंदर ही आरक्षण बढ़ाने को लेकर अलग अलग आवाजें उठने लगी है। राजद के विधान परिषद सदस्य रामबली चंद्रवंशी ने मांग की है कि पंचायती राज व्यवस्था में आरक्षण बढ़ाए जाने की आवश्यकता है। यह अभी भी पहले की तरह सैंतीस फीसदी है। रामबली चंद्रवंशी की यह मांग इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि वो विधान परिषद में आरक्षण क्रियान्वयन समिति के अध्यक्ष हैं। रामबली चंद्रवंशी के मुताबिक बिहार सरकार ने आरक्षण का दायरा वहां बढ़ाया है जहां उसके फंसने की आशंका है, लेकिन वहां नहीं बढ़ा रही जहां पर उसका अपना अधिकार क्षेत्र है। बड़ी खबर, जेडीयू के विधायक गोपाल मंडल ने कहा कि मांझी का दिमाग काम नहीं करता। जदयू विधायक गोपाल मंडल ने पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी पर निशाना साधते हुए कहा कि उनकी खोपड़ी ढीली हो गई है और उनका दिमाग भी खराब है। यह भी कहा कि मांझी राजनीति में थे लेकिन अब नहीं है, अब वो राजनीति करने लायक नहीं है, वह सिर्फ दिखावे के लिए इधर उधर उछल कूद करते रहते हैं। गोपाल मंडल ने कहा कि जब जीतन राम मांझी मुख्यमंत्री थे तो मैं उनसे मिलने कभी नहीं गया। गोपाल मंडल ने कहा कि नीतीश कुमार के सदन में दिए बयान पर अगर नीतीश कुमार बायोलॉजी की भाषा या अंग्रेजी में समझाते तो शायद इतना विवाद नहीं होता।